IPL 2023 जैसे जैसे अपने अंतिम चरण की और बढ़ रहा है वैसे वैसे पॉइंटेबल और प्लेओफ की रेस और भी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होती जा रही है सबी टीमों के लिए समिकर्ण अब बदल चुके हैं और बहुत सी टीमें जो हैं अब चाहा कर भी इस प्लेओफ में जगह नहीं बना सकती है जी हाँ आज के इस वीडियो में हम उन्ही टीमों के बारे में आपको बताने वाले हैं जो प्लेओफ की रेस से बाहर हो चुकी है जिनका प्लेओफ से कोई खास तोर पर लेना देना नहीं है इन टीमों के लिए आप ये भी कह सकते हैं कि अब तो नाम मात्र की आपचारिक तावची हैं लेकिन ये वो टीमें हैं जो दूसरी टीमों का प्लेओफ तरह करने वाली हैं जो प्लेओफ की रेस से बाहर हो गई है लेकिन ये दूसरी टीमों का खेल और स्रमिकन सब बेगाड़ सकती है चांते हैं से खास रिपोर्ट में ज़र आ रही है अलांकि प्लेओफ में अभी भी किसी भी एक टीम ने ऑफिशली तरीके से जगा तो नहीं बनाई है लेकिन कुछ टीम में उन से बाहर जरूर हो गई है और अब उन टीमों का प्ले आप से कोई खास तोर पर लेना देना नहीं है लेकिन ये वो टीम में है जो किसी और टीमों का खेल और समीकर्ण बिकाड सकती है आईए आपको बताते हैं उन टीमों के बारे में बाहर होने वाली टीमों की लिस्ट में सबसे पहले पाइदान पर नाम दिल्ली कैपिटल का आता है दिल्ली कैपिटल वो टीम है जो इस साल बहुत ही खराब खेल दिखाती है फले ही दिल्ली को एक दो जीत मिली हो लेकिन उससे कोई खास फरक पड़ेगा नहीं दिल्ली कैपिटल फिलाल पॉइंटेबल में सबसे आखिरी इस्तान पर है जहां दिल्ली ने 9 मुकाबले खेले हैं और 3 मुकाबले जीते हैं दिल्ली ने अब बचे हुए 5 मुकाबले हैं भले ही 5 के 5 ये जीत जाती हैं तो ही ये टीम प्ले आप पे अपनी जगा 100% कनफर्म कर पाएगी लेकिन अगर एक भी मुकाबला ये हार जाती है तो फिर मान के चलिए ये टीम प्ले आप में बाहर हो जाएगी इसका फिर प्ले आप से कोई लेना देना नहीं है अब आप कहेंगे दिली केपिटल के लिए बचे हुए सारे के सारे मुकाबला जीतना लगबग नाममकिन है और नाममात्र की अपचारिकता है मैतमेटिकली दिली अब भी क्वालिफाय कर सकती है लेकिन अगर आप प्रैक्टिकली देखेंगे तो वैसा पॉसीबल होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है इसलिए आप कह सकते हैं दिली केपिटल प्लेफ की रेश से बाहर हो चुकी है इनका कोई खास दोर पर लेना देना नहीं है इसलिए हमारे इस लिस्ट में पहले पाइदान पर दिली केपिटल है हमारी इस लिस्ट में दूसरे पाइदान पर नाम Sun Rises Hyderabad का आता है Sun Rises Hyderabad भी Pointable में Second Last है यानि 9 पोजिसन पर है Sun Rises Hyderabad के लिए भी अब बाहर होने के लिए कोई खास वज़ा नहीं चाहिए क्योंकि इस टीम ने भी इस साल बहुत ही खराब खेल दिखाया है फिलाल संद्राइजर हैदरबाद को कुछ मुकाबले और खेलने हैं मान के चली संद्राइजर हैदरबाद को 6 मुकाबले और खेलने हैं प्लेयोप में जगब बनानी है तो फिर उन 6 मैंसे असारेज को किसी भी हालात पर 5 मुकाबले जीतने होंगे और उसमें SRC के मुकाबले चैनेशे हैं, MI से हैं, बड़े बड़े टीमों से हैं तो फिर आप तो यही कहेंगे संद्राइजर हैदरबाद के लिए 6 में से 5 जितना लगबग लगबग नामुम्किन है इनके लिए आसान नहीं है, आप ये भी कहेंगे संद्राइजर हैदरबाद के लिए यहां से रास्ते बंद नजर आते हैं इसलिए संद्राइजर हैदरबाद के लिए भी मात्र आपचारिकता बाकी है मात्र मैथामेटिकली यह चीज पॉसिबल है कि यह चीज क्वालिफाइ कर सकती है लेकिन लगबग नहीं 100% यह बाहर होती हुई नजर आ रही है हमारी इस लिष्ट में तीशरे पाइदान पर टीम केके आर यानी कॉलकता नाइट राइडर का आता है कॉलकता नाइट राइडर ने भी इस साल बहुती खराब खेल देखाया है नितिश राणा की कप्तानी में यह टीम कुछ खास कमाल नहीं कर सकी बड़े-बड़े किलाडी आंद्रे रसल, वैंकते, शायर, सॉनिल, नारायन जासे एक थाकड किलाडी भले ही मौजूद है लेकिन इस टीम ने खराब खेल देखाया है जिसकी वज़े से इन टीम के लिए कंडिशन ये बन चुकी है कि बचे हुए पांच मुकाबले और पांचों के पांचों जीतने जरूरी हो गए है अगर पांच में से एक भी हारते हैं तो आप प्लेओप के रेश जे बहार है इसमें कोई दोहराय नहीं अब आप तो यही कहेंगे कि केके आर के लिए भी यहां मुश्किले बढ़ चुकी है क्योंकि पांच के पांच जीतना लगबग नाममकिन है mathematically possible है लेकिन practically नहीं तो आप यही कहेंगे कि KKR के लिए भी रास्ता बंद हो चुका है इनके लिए भी कोई खास जगह बंती नहीं है playoff 2023 के अंदर अब चौती टीम कौन सी है इसके लिए बड़ी काफी ज्यादा खमाशान है चौती टीम कोई भी हो सकती है और उसमें सबसे तीन प्रमुक टीमें है जिसमें पंजाब हैं पंजाब की बचे हैं चार मुकाबले तीन मुकाबले हर हाल में जीतने जरूरी है और वैसा यहाल चैनई सूपर किंक्स और लखनव सूपर जैंट्स का है एक मुकाबला रद होने की वज़ा से इनकी मुश्किले भी बढ़ चुकी है अब इन्हें भी बचेवी चार में से तीन हर हाल में जीतने जरूरी है और लखनौ के लिए भी तो लकनाउ चैनाई और पंजाब फिलाल जिस पोजिशन पर है इन तीन में से कोई एक टीम तो फिलाल बाहर होती हुई नजर आ रही है और बाकी आपको क्या लगता है यहां से कि कौन सी वो टीमे चार होंगी चो प्ले अप में जगा बनाएगी कमेंट जेक्शन में अपनी राय बताएगा बाकी फिलाल इस वीडियो में इतना ही